तो कल मैंने आपसे कहा था कि डीसी जो है वो कल की मैच जीत जाएगा, लेकिन मैंने ये भी बोला था कि जो सेकंड बैटिंग करेगा उसकी जीतने की पॉसिबिलिटीज ज़्यादा है। और मुझे कोई आइडिया नहीं है कि क्यों डीसी ने टॉस जीत कर भी फर्स्ट बैटिंग की चॉइस ली और शायद इसीलिए वो हार भी गई। मैंने कल की वीडियो में ये बात की है कि वरुण चक्रवर्ती पे मेरे को इतना भरोसा है और आप देख लो यार जाकर कल की मैच में जो उसने विकेट्स लिए, मतलब मेरी बात तो सच हो गई। और अगर मैं वैसे बात करने जाऊँ तो डीसी की परफॉर्मेंस अच्छी थी, क्योंकि जैसी KKR की फॉर्म चल रही है उस हिसाब से तो उससे और बदतर हार उनको मिल सकती थी, लेकिन कल की मैच काफ़ी अच्छी गई। अब हम बढ़ते हैं हमारी आज के मैच की तरफ, लेकिन उससे पहले hello everyone, welcome back to our channel, you are watching Stigruto. तो आज मैच है Mumbai Indians versus Lucknow super giants की। और मेरी लास्ट वाली वीडियो में किसी ने मुझसे कहा था कि क्यों मुझे केएल राहुल पसंद नहीं, तो ऐसा नहीं कि मुझे वो पसंद नहीं है, बस बात यह है कि वो इतना अच्छा जो प्लेयर है उसके कंपैरिजन में जो उसका चार्म है वो थोड़ा कम पड़ जाता है, मतलब उसको ज़्यादा प्रेज मिलनी चाहिए उतनी उसको नहीं मिलती। ये मेरा पॉइंट था मेरे भाइयों। आज की जो मैच हो रही है वो है लखनऊ में और यहाँ पर इतने भी कोई रन नहीं बनते, तो आज के मैच थोड़ी सी टफ होने वाली है और थोड़ी में भी कम स्कोर वाली हो। सबसे पहले बढ़ते हैं एमआई की तरफ और उसके बाद जाते हैं लखनऊ की तरफ। So let's begin with Mumbai Indians. उससे पहले अगर आपको मेरे earrings पसंद आए हो तो बिल्कुल आप अपनी बहन और आपकी मम्मी या फिर आपकी गर्लफ्रेंड को गिफ्ट कर सकते हो। चैनल का जो है वो आ, नाम नीचे डाल दूंगी, चैनल नहीं बोल सकते, Instagram अकाउंट जो है वो मैं नीचे डाल दूंगी। हमारा ये जॉइंट वेंचर है और एक बार और हाँ, तो सबसे पहले हमारे आते हैं ईशान किशन। सच बोलने चाहूँ तो मैं आज ईशान किशन पे ज़रा भी भरोसा नहीं कर सकती। मुझे लगता है आज की मैच में वो इतने जल्दी आउट होने वाले हैं। बिश्नोई उनको आउट कर सकता है, स्टोनिस उनको आउट कर सकता है और एक कोई तो है, क्या नाम है उसका, मिश्रा, वो भी उनको आउट कर सकता है। तो वो ना काफ़ी रेड जोन में है ऑलरेडी ईशान किशन, और इसलिए मुझे लगता है कि वो ना जल्दी ही जल्दी आउट होने वाले हैं। और उनके साथ ही रोहित पर भी मुझे आज थोड़ा कम भरोसा है और मेरे को लग रहा है आज वो भी थोड़ा आउट हो सकते हैं, लेकिन अगर वो जल्दी आउट नहीं हुए तो वो आज एक सेंचुरी कर सकते हैं, ये भी मैं बोल दूँ। मतलब ये आर या पार वाली सिचुएशन होगी। Then we have Tilak Varma. देखिए तिलक वर्मा अच्छे फॉर्म में है, लास्ट मैच में तो उन्होंने कमाल ही कर दिया। इस मैच में मुझे हाउएवर ये लग रहा है कि वो जो है वो तीस रन बना लेंगे, चालीस। Then we have Surya Kumar Yadav. देखिए सूर्य कुमार यादव की इस वेन्यू पे और इस टीम के अगेंस्ट भी इतनी कोई खास स्कोर नहीं है, तो I think आज के मैच में थोड़ा रिस्की है उनके बारे में कुछ बोलना। मुझे दिल से ये लग रहा है कि आज वो शायद इतना अच्छा ना करें, लेकिन क्या पता करते तो करते। आज भी मैं बोलूँगी कि टिम डेविड जो है वो अचानक से अच्छा कर सकते हैं। मुझे सच में लग रहा है कि जो ये टॉप ऑर्डर है वो कोलैप्स होने वाली है और ये टिम डेविड, तिलक वर्मा, तिलक वर्मा थोड़ा थोड़ा, टिम डेविड ज़्यादा, ऐसा करके कुछ तो रन्स बनाने वाले। आज मुझे लगता है कि हार्दिक पांड्या जो है वो अच्छे खासे रन्स बनाने वाले हैं, ऐसा मेरे को अंदर से इंट्यूशन आ रहा है। क्योंकि देखो एक तो मैच होगा जिसमें हार्दिक है ना वो अच्छा करेगा, तो वो मैच कौन सी होगी ये देखने वाली चीज़ है ना। तो इस मैच में मेरे को ऐसे तारे जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं कि ये मैच में शायद हार्दिक पांड्या का तारा जो है वो चमक जाए। बाकी मोहम्मद नबी है वो तो क्यों है मुझे ये नहीं समझ में आ रहा, किसी और को भी ले सकते थे वो टीम में, लेकिन ठीक है। हम बढ़ते हैं बुमराह की तरफ। बुमराह आज भी ऐसा ही परफॉर्म करेगा जैसा हमेशा करता है, लेकिन मुझे लगता है कि उसके साथ जो कोटसिया है वो भी कुछ अच्छा परफॉर्म करने वाला है और वो भी शायद एक दो विकेट ले ले। वो इतना अच्छा नहीं कर रहा जितना मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ उससे, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में वो एक दो विकेट ले लेगा। इस पर मेरे को ऐसे खास इंट्यूशन आ रही है वो है एन तुषारा। शायद लास्ट टू लास्ट मैच में या लास्ट ही मैच में उसने काफ़ी अच्छा किया था और मैंने उसका नाम भी लिया था। तो आज भी मेरे को ऐसी वाइब आ रही है, क्या पता आज वो चमक जाए। ओवरऑल जैसे मैंने बात की है Mumbai Indians की टीम के बारे में, मैंने कोई ढंग की अच्छी बात नहीं की है, तो क्या पता यार ऐसे वाइब आ रही है अचानक से कि क्या पता हार जाए आज Mumbai Indians. Let's not waste any more time और बढ़ते हैं हमारे एल एस जी की तरफ। इस टीम में सबसे पहले हैं हमारे के एल राहुल। देखिए के एल राहुल के बारे में मैं आज बता दूं, मुझे लगता है आज ये बहुत अच्छा करने वाले हैं। मुझे इसे अंदर से भी फीलिंग आ रही है, उनके स्टैट्स भी ये कह रहे हैं कि यहाँ पर फिफ्टीन मैचेस में कुछ उनका एवरेज शायद अराउंड एटी है एमआई के खिलाफ। वहीं पर सोच लो आप, मुझे लगता है आज इनकी टीम में से सबसे ज़्यादा रन जो निकालेगा वो होगा K L Rahul. I think K L Rahul को आज सपोर्ट करेगा दीपक हुड्डा। बहुत ही कोई हवे में तुक्के मार रही हूँ मैं, लेकिन ऐसा लग रहा है मुझे, क्योंकि मेरे हिसाब से क्विंटन डिकॉक आज फ्लॉप होने वाले हैं। आई थिंक क्विंटन को ये पीयूष चावला भी आउट कर सकता है, बुमराह तो सबसे पहले आउट कर सकता है, कोर्टिया भी आउट कर सकता है, तो उन पर मेरे को कोई खास भरोसा है नहीं, इसलिए मैं कह रही हूँ। और पूरन भी मुझे लगता है आज थोड़ा फेल हो सकता है, इसलिए मैं बोल रही हूँ कि दीपक हुड्डा और के एल राहुल ये मिलके कोई अच्छी बैटिंग करेंगे पार्टनरशिप में, ऐसा मेरे को आ रहा है दिमाग में। बाकी जो मीडियोकर परफॉर्म करेंगे ऐसा मुझे लग रहा है वो है मार्कस स्टोनिस और कृणाल पांड्या। दोनों भी काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन इतना कोई उनका परफॉर्मेंस बाहर निकल के नहीं आ रहा, थोड़ा सा ओकेश ही जा रहा है। लेकिन मुझे आज के मैच में लगता है वो नॉर्मल परफॉर्म करेंगे, इतना एक्सट्रीम भी नहीं और ना ही बुरा। अब मैं बात करने वाली हूँ वैसे दो बॉलर्स के बारे में जो मुझे लगता है कि आज की जो है वो स्टार होंगे, वो है रवि बिश्नोई और यश ठाकुर। यश ठाकुर ने लास्ट टाइम इतना अच्छा परफॉर्म किया था एमआई के खिलाफ, तो मुझे लगता है आज भी ऐसा हो सकता है, लेकिन रवि बिश्नोई पे मेरे को ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ रहा है, जैसे मैंने कल वरुण चक्रवर्ती के बारे में बोला था। अगर सच बोलने जाऊँ तो रवि बिश्नोई को यूज़ नहीं किया जा रहा, लेकिन ये जो एमआई के प्लेयर्स हैं उन सबको रवि बिश्नोई ने बहुत अच्छी तरीके से बहुत बार आउट किया, उसको अच्छी तरह से यूज़ अगर करे आज जो है Mumbai Indians पूरी की पूरी खत्म हो सकती है। लेकिन देखना पड़ेगा कि राहुल करते हैं क्या नहीं। मैं जो बोल रही हूँ वो यही बोल रही हूँ कि क्या पता मुझे इससे लग रहा है कि एम आई जो है वो आज हार सकती है। बोलोगे कल KKR हारेगी बोला था और नहीं हारी और आज एम आई बोल रही हूँ, तो ये देखो मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया कि KKR कल क्यों जीती। और अगर एल एस जी आज अपना बेस्ट नहीं देगी तो ऑब्वियसली वो भी आज नहीं जीत सकती। लेकिन मैं ये कह रही हूँ कि अगर ये अच्छा खेले तो शायद ये जीतने के चांसेस हैं। तो बस यही थी मेरी आज की वीडियो और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, दैट इज़ टुमारो, एंड तब तक के लिए।
You put down the phone. You've nowhere to go. Get back on the road.